नमस्कार, आप देख रहे हैं StreetBuzz और मैं हूं आपके साथ आरुषि राय। देश के कई राज्यों में मौसम ने बदले मिजाज। दिल्ली-NCR में हाल की बारिश ने कई परेशानियां खड़ी कर दी हैं। सुबह से ही हुई बारिश के कारण कई इलाकों में सड़कें पानी से भर गई हैं, जिससे यातायात भी प्रभावित हो गया है। अक्षरधाम से सराय काले खां मार्ग पर जाम की स्थिति ने लोगों को घंटों तक फंसा रखा। मौसम विभाग ने इस स्थिति को देखते हुए तीन दिन का यलो अलर्ट जारी किया है, जिससे यह संकेत मिलता है कि अगले कुछ दिनों तक और बारिश की संभावना बनी रहेगी। पिछले दिन के दोपहर बाद मौसम में बदलाव आया, जब बादल छाने और नमी युक्त हवा चलने लगी, तब गर्मी और उमस से राहत मिली। लेकिन बारिश रुकने के बाद लोगों ने जल्दबाजी में निकलने की कोशिश की, जिससे कई इलाकों में भीषण जाम की स्थिति उत्पन्न हो गई। आईटीओ, डीएनडी आश्रम और रिंग रोड जैसे प्रमुख इलाकों में भी जाम की समस्या रही। मंगलवार सुबह से ही आसमान में बादल छाए रहे और दोपहर में कभी धूप और कभी बादल आने से उमस बढ़ गई। शाम को हुई बारिश ने राहत प्रदान की, लेकिन जाम और जल जमाव की समस्या बनी रही। मौसम विभाग ने भविष्यवाणी की है कि अगले एक से दो दिनों तक बादल छाए रहेंगे और मध्यम से बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। इसी वजह से दिल्ली-NCR में अगले तीन दिनों तक यलो अलर्ट जारी किया गया है। फिलहाल बारिश से तापमान में कमी आई है, हवा में नमी है, जिससे लोगों को चिपचिपी गर्मी से राहत मिली है। वहीं jharkhand के मौसम की बात करें तो रांची मौसम विज्ञान केंद्र ने 11 से 12 सितंबर के लिए यलो अलर्ट जारी किया है। इसके अनुसार हल्के से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है, जिससे तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट आ सकती है। विशेष रूप से राज्य के पश्चिमी इलाकों में जैसे गढ़वा, पलामू, लातेहार, गुमला और सिमडेगा जिलों में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी है, खासकर इन जिलों में जहां बारिश के कारण जल भराव और अन्य समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। सभी को सुझाव दिया गया है कि वे सड़क यात्रा करते समय सावधानी बरतें और मौसम की स्थिति पर नजर बनाए रखें। मौसम केंद्र के अनुसार इस बार jharkhand में बारिश कम हुई है। अब तक राज्य में सात सौ तिरपन दशमलव तीन मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है, जबकि सामान्य बारिश आठ सौ बयासी दशमलव तीन मिलीमीटर होती है। इस प्रकार बारिश में पंद्रह प्रतिशत की कमी देखी गई है। यह कमी संभवतः राज्य के मौसम और कृषि पर प्रभाव डाल सकती है, इसलिए मौसम विभाग और स्थानीय प्रशासन ने आवश्यक सावधानियां बरतने की सलाह दी है। कम बारिश के कारण सूखा और जल संकट जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, जिससे कृषि और जल संसाधनों पर असर पड़ सकता है। लोगों और किसानों को मौसम की जानकारी पर ध्यान देने की आवश्यकता है। और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा StreetBuzz के साथ। नमस्कार।